आज मैं आपको ढाबे वाली आलू मटर की सब्जी बनाना सिखाऊँगा। और ये देखिए सब्जी कितनी लाजवाब बनी है और इसकी जो खुशबू है काफ़ी अच्छी आ रही है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ढाबे वाली आलू मटर की सब्जी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर आठ से दस उबले हुए आलू लिए हैं, जिनके यहाँ पर छिलके उतार लिए हैं और इनको क्यूब साइज़ में छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। और 500 ग्राम हरे मटर लिए हैं, जो कि फ्रोज़न वाले मटर हैं। आप चाहें तो फ्रेश हरे मटर भी ले सकते हैं। बाकी की जो कटिंग है वो हमारे यहाँ रेस्टोरेंट में ऑलरेडी तैयार रहती है। तो हम फटाफट से कढ़ाई को भट्टी पर चढ़ा लेंगे और भट्टी को हम यहाँ पर ऑन कर देंगे। और कढ़ाई के अंदर हमें करीबन दो से तीन स्पून कुकिंग ऑयल को ऐड करेंगे। तो तेल को गर्म होने देना है। तो यहाँ पर हमारा जो तेल है वो गर्म होकर तैयार है। तो इसमें हम कुछ साबुत खड़े गरम मसालों को ऐड करेंगे। जैसे यहाँ पर साबुत खड़े गरम मसाले तड़के, इसी के साथ हम एक टेबल स्पून जीरा को भी ऐड कर लेंगे। और इसी में हम एक बाउल के आसपास बारीक चॉप करी हुई लहसुन को ऐड करेंगे। चॉप करी हुई लहसुन से सब्जी में काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो थोड़ा सा तेल के अंदर फ्राई होने देना है लहसुन को, यानी कि थर्टी परसेंट के आसपास लहसुन ब्राउन हो जानी चाहिए। इसके बाद फटाफट से हम इसके अंदर बारीक चॉप करे हुए प्याज को ऐड करेंगे, जिससे कि हमारी लहसुन कच्ची नहीं रहे और जो सब्जी का है वो टेस्ट बिगड़े नहीं। अब लहसुन और प्याज के साथ हम तीन से चार बारीक चॉप करी हुई हरी मिर्च को ऐड करेंगे। आप चाहें तो हरी मिर्च बढ़ा भी सकते हैं। अब यहाँ पर लहसुन, प्याज और हरी मिर्च को ब्राउन कलर आने तक भूनना है। तो यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे ताकि फटाफट से हमारा प्याज, लहसुन और हरी मिर्च फ्राई होकर तैयार हो जाए। तो ये देखिए हमने यहाँ पर प्याज, हरी मिर्च और लहसुन को ब्राउन कर लिया है। फटाफट से अब इसके अंदर हम एक बाउल के आसपास अदरक लहसुन के पेस्ट को ऐड करेंगे और चम्मच को चलाते हुए हाई फ्लेम पर ही हम अदरक लहसुन के पेस्ट को पका लेंगे। करीबन दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पर दो मिनट तक अच्छी तरीके से अदरक लहसुन की पेस्ट को पका लिया है। इसके अंदर हमें चार से पाँच मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर को ऐड करेंगे और टमाटर को भी थोड़ा सा भून लेंगे। इन सारी चीज़ को भूनना ज़रूरी है, तभी ढाबे जैसा स्वाद आएगा हमारे आलू मटर की सब्ज़ी के अंदर। तो ये देखिए हमारा जो टमाटर है वो भून कर तैयार है। तो इसमें हम सूखे मसाले को ऐड करेंगे। तो एक टेबल स्पून के आसपास लाल मिर्च पाउडर को ऐड करेंगे और एक टीस्पून के आसपास हल्दी पाउडर को ऐड करेंगे। एक टेबल स्पून स्वाद अनुसार नमक को ऐड करेंगे। नमक डालने से जो हमारे मसाले हैं वो एकदम से गलना शुरू हो जाएंगे। अब मिर्च और हल्दी को थोड़ा सा भूनेंगे। तो आप जब भी सब्जी को बनाएं तो अपने हिसाब से मिर्ची अगर आप तेज़ खाना पसंद करते हैं तो मिर्च को बढ़ा सकते हैं। और इसके अंदर हम पानी को ऐड करेंगे।
दो से तीन कप हमने यहाँ पर पानी को ऐड कर दिया है, जिससे कि मसाले हमारे जले नहीं और अच्छी तरीके से मसाले को पकाना है। करीबन हम यहाँ पर तीन मिनट के लिए मसाले को पकाएंगे। तो ये देखिए, हम मसाले ने यहाँ पर तेल छोड़ दिया है, यानी कि मसाला पककर तैयार है। और करीबन हमने यहाँ पर तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर मसाले को पकाया है। तो ढाबे जैसा स्वाद लाने के लिए हम यहाँ पर otm gravy का यूज़ कर रहे हैं। तो दो बड़ी स्पून के आसपास otm gravy को ऐड करेंगे। आप भी अगर सीखना चाहते हैं कि otm gravy किस तरीके से बनाते हैं हम ढाबे के अंदर, तो ऊपर आई बटन में वीडियोस मिल जाएगी या फिर इस वीडियो के एंड स्क्रीन में आपको वीडियो देखने को मिले, तो उस वीडियो को देखकर आप भी otm gravy बनाना सीख जाएंगे। अब इसके अंदर हमें हरे मटर को ऐड करेंगे। तो हरे मटर को यहाँ पर हमें तीन मिनट तक भूनना है और इसके अंदर हमें दो से तीन गिलास के आसपास पानी को ऐड करेंगे। अगर आप चाहते हैं ड्राई बनाना तो इसके अंदर आप पानी को स्किप कर सकते हैं। तो उबलने तक हम यहाँ पर हाई फ्लेम पर पकाएंगे। ये देखिए उबलना शुरू हो चुका है। तो इसके बाद यहाँ पर हम आलू को ऐड कर देंगे और अच्छी तरीके से चम्मच से मिलाएंगे। और हमने यहाँ पर पहले जो नमक ऐड करा था बिल्कुल कम ऐड करा है, तो अभी हम आवश्यकता अनुसार थोड़ा सा और ऐड कर लेंगे नमक को। अब तीन मिनट के लिए और पकाएंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पर तीन मिनट तक और पका लिया है, यानी कि हमारी आलू मटर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो ऊपर से हम हरा धनिया पत्ती को ऐड करेंगे और ये हमारे ढाबे वाली आलू मटर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो इसकी जो खुशबू है काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। तो इसको हम नान, पराठा, राइस किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं।